और अब चलिए यूपी की सियासत की बात कर लेते हैं। यहाँ से एक बड़ी खबर आई है, लखनऊ में शाम चार बजे यूपी बीजेपी कोर कमेटी की बैठक होगी। इस मीटिंग में रामपुर और मैनपुरी के लिए उम्मीदवारों के नाम पर मंथन हो सकता है। बड़ी खबर बता दें कि मैनपुरी से dimple yadav के खिलाफ Arpna yadav की लड़ने की चर्चा थी, यानी ये लड़ाई लड़ाई जो है बहू वर्सेस बहू हो सकती है, लेकिन बीजेपी अभी शाक्य Candidate उतारने की तैयारी में है। रेस में प्रेम शाक्य और रघुराज शाक्य का नाम आगे है। आपको बता दें कि पहले Arpna yadav का नाम आगे चल रहा था। Arpna yadav ने बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी से मुलाकात की थी, लेकिन इंडिया के साथ IndiaTV के साथ खासा बातचीत में भूपेंद्र सिंह चौधरी ने Arpna yadav से मुलाकात को शिष्टाचार भेंट करार दिया और कहा कि इससे राजनीतिक मायने इसके नहीं निकालने चाहिए। अब देखिए, इस पूरे मुद्दे पर यूपी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Bhupendra Chaudhary से बातचीत की हमारे संवाददाता विशाल सिंह ने। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
उत्तर प्रदेश में तीन सीटों पर उपचुनाव होने हैं, जिसमें मैनपुरी का जो लोकसभा का उपचुनाव है वो अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। समाजवादी पार्टी ने dimple yadav को वहां Candidate बनाया है। भारतीय जनता पार्टी लगातार सर्च कर रही है। आज महत्वपूर्ण बैठक है कोर कमेटी की, जिसमें फाइनल किया जाएगा उन नामों को जो केंद्रीय नेतृत्व को भेजे जाएंगे। भूपेंद्र सिंह चौधरी जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के यूपी के अध्यक्ष हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आज कोर कमेटी की बैठक है, उससे पहले आप लोगों ने मंथन किया है, बातचीत किया है। सब लोग ये जानना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी मैनपुरी उपचुनाव में किसको चुनाव लड़ने जा रही है।
ये तो निर्णय केंद्रीय पार्टी, भारतीय जनता पार्टी को लेना है, अंतिम निर्णय वहीं से ही होता है। हमारा जो संगठन की व्यवस्था है उसमें केंद्रीय चुनाव समिति की को ही निर्णय लेना होता है, घोषणा वही लोग करेंगे। लेकिन हम लोगों ने प्रक्रिया अपनी चयन की जो प्रक्रिया है वो पूरी करके सब लोगों से हमने अपने, हम लोकतांत्रिक तरीके से अपने संगठन को चलाते हैं, तो उसी आधार पर हम लोगों ने नीचे से अपने मंडलों से, जिले से, नीचे से जो जो लोग संभावित हो सकते हैं उन सबके नाम हमने कलेक्ट करके आज बैठक होगी शाम को, तो उस बैठक में हम लोग वरीयता क्रम में तय करके केंद्रीय चुनाव समिति को भेजेंगे और अंतिम निर्णय वहीं से ही हो, होना है।
क्योंकि आपकी सर मुलाकात होती है Arpna yadav से, एक ट्वीट किया जाता है, उसमें Arpna yadav की भी फोटो होती है, इसलिए लोगों के मन में जहन में सवाल उठता है क्या बड़ी बहू और छोटी बहू के बीच मुकाबला हो सकता है?
नहीं, राजनीतिक संभावनाओं का खेल है, लेकिन वो व्यक्तिगत रूप से मुझसे मिलने आई थी, पार्टी के अध्यक्ष बनने के बाद बधाई देने मेरे पास आई थी, और वो हमारी पार्टी में है, तो एक रूटीन एक प्रक्रिया है, सहज सी बात है, मुलाकात होती रहती है। लेकिन भाजपा का एक संगठन का एक सिस्टम है और सिस्टम में हम लोग उसी आधार पर आगे बढ़ते हैं।
मैनपुरी चुनाव को सर आप लोग कितना ज़्यादा चुनौती मान रहे हैं, क्योंकि नेताजी की मौत के बाद वहां पर जिस तरीके से चुनाव है, समाजवादी पार्टी का कहना है कि परिवार की बड़ी बहू लड़ रही है, भारतीय जनता पार्टी आसपास भी कहीं नहीं आ पाएगी।
नहीं, निश्चित रूप से हमारे राजनीतिक क्षेत्र में बेहतर करने की चुनौती है।
और बेहतर हमें परिणाम देने हैं तो मैनपुरी की सीट लोकसभा हमें शत प्रतिशत जीतनी है।
सवाल ले लेता हूँ सर। समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav, उन्होंने कहा है कि जो वोटर लिस्ट सामने आ रही है उसमें धांधली की जा रही है, उसमें जो यादव मतदाता हैं उनको बाहर किया जा रहा है। उनकी शिकायतों को आपसे कैसे देखते हैं?
मुझे ऐसा लगता है कि ये राजनीतिक विषय है, पॉलिटिकल, और वो अपनी हताशा में है। जो लंबे समय तक समाजवादी पार्टी पराजय के साथ आगे बढ़ रही है, चौथा पांचवा चुनाव उनका है, तो वो मूल विषय पर, बेसिक विषयों पर जाना नहीं चाहते और जनता का ध्यान हटाने के लिए, जैसे कहावत है ना, खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे, तो संवैधानिक संस्थाओं को, ईवीएम को, अधिकारियों को, ये सब कहीं ना कहीं इन सब विषयों के पीछे बहाना ढूंढने का काम वो इन सब आरोप लगाकर कर, करेंगे।
जो विपक्षी के लीडर्स हैं कि कार्यकर्ताओं को समाजवादी पार्टी में टिकट नहीं मिल पा रहा है, उपचुनाव होता है धर्मेंद्र जी को मिल जाता है, यहाँ पे डिंपल जी को मिला है।
नहीं, आप देखते होंगे जैसे भाई दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे से समाजवादी पार्टी का गठन हुआ और समाजवादी पार्टी माननीय मुलायम सिंह जी से अखिलेश जी तक पहुंची है अभी तक, और कहीं ना कहीं कार्यकर्ता छोड़ो जो उनके और परिवार के वंशवाद की तरफ बढ़ रहे हैं। अब अखिलेश जी ने डिंपल जी को दे दिया, उससे पहले धर्मेंद्र जी लड़े हैं, तो परिवार से वो लोग आगे नहीं बढ़ सकते। और निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को आगे बढ़ाकर, कार्यकर्ताओं को के आधार पर ही हम लोग चुनाव लड़ते हैं। और इस प्रदेश की और जन, देश की जनता का मैं धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इस व्यवस्था को आगे बढ़ाने का काम किया।
बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो भूपेंद्र सिंह चौधरी जी को आपने सुना, जो बता रहे हैं कि चार बजे कोर कमेटी की बैठक है और उसमें जो नामों का पैनल है वो केंद्र भेजा जाएगा, उसके बाद तय होगा कि Candidate कौन होगा, लेकिन उनको विश्वास है कि तीनों उपचुनाव उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।